यारु सबयलाई हार्दिक नमस्कार सदैट्रे आजय पनी महावारत्म केशव नामक सिंगलामा यारु सबयलाई हार्दिक स्वायरगर्दसु महावारत्म केशव नामक मेरो चौधाउं पुस्तको र ये संतरगत 159 वटा निमंदरू संकलिचन र युग प्रकासनमों कवस्ताम राईगुसा र दिश्वर लगडाउन वैरेको परिष्थिदिमा युग ततकाल प्रकासन संभाव नवायको काडली गर्दा इच्चुक पाठक पतासरुता मानवा वरुलक्का लागी केने की प्रारंबिक जानाकारी उस्पन में हिसाब ले इनिमंदरू लाई प्रतेक दिन यार। समक्ष प्रस्दोत करदया आएकुछु इसे सिल्सिलयमा आजव 71 निमंदलीर यार। समक्ष उपस्तित वाईकुछु प्रयों 71 निवंदको सिर्शक्ष उत्तरायन को प्रतीक्षाबां विश्म विश्म परभबाट लिये का दूयोटा निवंदः मते जा दर्म थेन जया 70 निवंदत्यों जो हीजो चर्चा गरियो और आजको यो निभन्दा मा बिसमा मिर्तू शहिया मा रहे रहे पनी उन्हीं उनलाई बाण लागे रहे मिर्दू आँखले इचाह begun खत्मा प्रांट त्याग गरने शकते उनले उनको सास गई रहे पनी मिर्तू शहिया मा थी बाण को चहीं विस्तारा बना रहे उनी शुदी रहे गा थी तर तेती विलाओ दक्षणायड थियू दक्षणायड मां मरनू उत्तम गती प्राप्त ना उने सास्त्र को निर्देश सा तेसकार ले गरता उनले उत्तरायड को प्रतिक्षा गरे रहे बसी रहे अत्यांत गायती अवस्तामा त्यू उत्तरायड को प्रतिक्षा गर्दे गर्दागा अवस्तार उकेकस्ताराई रहामिले मृत्युका संदरवमा जोजो मृत्तरायड को अवस्तामा अर्थात माक को एक गति देखी असार को अंतसमा जुन यो छोवना को अवदी च तेलाई उत्तरायड मानेँछ प्रतिक्षा म को एक गति देखी लिएर पूस्त को मसांतसमा तेलाई दक्षडायड मानेँछ दक्षणान मा मरी का देख्धियर को गती उत्तम गती प्राप्त गर्देनान मन्ने शास्त्रे विदान्च प्रतिशे संदरामा विश्मले उत्तरान को प्रतिक्षा गर्दे गर्दा विश्मले ककस लाइक गस्तो निर्देशंदी र के कस्तो सार्वजनिक ज्यान प्रदान गर मन्ने बारेमा यो निवद्नमा के सम्चेपमा प्रकास पार्मे प्रयाज गरिये कुछा। उत्तरायन को प्रतिक्षामा विश्मा। कौवडवर पांडव दुवई पक्षको इद्ध अवश्यम भावी वैपची। विश्मा द्रोणा क्रिपा रा सल्ले संगा अनुमति लियरा युदिष्टेरी युद्ध का लागी धैर भाय। युदिष्टेले विश्मा संगा मलाई तपाई संगा युद्ध गार्नुसा तेसेले तपाईले मलाई आग्यार आशिरवाद दिन वोस्मारे। तेसको प्रतित्तरमा बिश्मले युदिष्टे लाई इदी युद्ध का समेमा मेरो आज्यालिन मेरा सामु नायको भए मैले पराजित ने सराब दिन थें बन्दै युद्धमा बिजयी हो और तिम्रा अन्या आकांग्षा रुपनी पुरा वोण बन्ने आसरेवाद बेश्मले इदी युदिष्टे लाई तेसक्रम्मा बेश्मले अर्थस्य पुरुशो दाशो दासस्त्वर्थो नकस्याचित अर्थाद पुरुश दणको दास्या तर दनकसे को दास्याचित अर्थाद बन्दै आफु कवरप अरुको धन्द्वारा बादिये कुछु बन्ने बिवेश्टा युदिष्टेर्श मक्षा प्रस्तद गर्थाचित कवरवर पांडत पक्षेगा भीजमा विश्मबद का संदर मा लगातार दस्तिं सम्म युद्ध वयो मने प्रतीक तिन साच बरेपशी युद्ध विराम गरिंध युद्ध काक्रम मा च्वराले बावु नमान नवन्ने बावु ले च्वरा नवन्ने नठान्ने बाईले दाई रदाईले भाई नमान्ने और मामाले बांजूर बांजाले मामा बनी नठान्ने अवस्ता थियो कोरण दुशासंद्र सकोनी कई सल्लाली दुरुदन युद्धमा प्रभिर्त वहे कुथियो बने धिर्तरास्ट लगायत का कौरप पक्षे का देरी बेक्तियरू युद्ध नगर्नी पक्षे मा थि यथा प्रथम दिन को युद्ध देखेर युदिष्टेरली बन्द बांद वरुको हत्या गर्नु बन्दा बन्मा गयर तपस्या गर्नु नहीं सिर्यास्कार्श बन्ने ठांचन बने स्रिकिष्णाली युद्ध मा प्रविर्थ भायका बेक्तिली यस्तु गलत स्वजनु उपयिक्त नवभायकु बनेरा युद्ध लाई युदिष्टेरलाई युद्ध गर्नकु लागी अग्रसर्गराऊ सुन दोसरो दिन अर्जुन स्वंकको इव्धमा बिस्माले इन सात्मगो इव्धमा प्रविर्थ भुनु पर्ने चेत्रिय धर्मलाई देक्कारत संु दिश्म ले पराग्रम देखाऊंचन बने दिश्म लाइप मार्ना कृष्ट्री किष्ण उद्यात वन्षन साथे अर्जुले प्रतिज्यां पुर्भा काउरप सेन लाइप रास्त गर्दशन देतराष्टर संजएको संबात्का क्रमा दुरुदयन द्वारा पाण्डबरुको विज्या वकार्ण सोद्दा विश्मली ब्रह्माजी द्वारा गरीको स्तुतिको वड़ंगर्शन तिस्क्रम्मा, ब्रह्माली संप्ण जगत्को सामी म ब्रह्मा उनेई भगमान बाशुदेप को जेश्टा पुद्रा हूं, तिमी सवय ले उनेई सर्वलोका मैश्वर भगमान बाशुदेप को आरदना गर्नों पर्शा पनेगा हूं तस्याहम अग्रजह पुत्र शर्वश्य जगत्क प्रभु बाशुदेपोर जनी योवः सर्वलोका मैश्वर उनेई स्रिकिष्ण ले पहला प्राणी का अग्रा संकर्शन लाई प्रगडगरी उनेई बाट नारेन, नारेन को नाभी बाट कमल र कमल बाट ब्रह्मा र ब्रह आरकु श्रिष्टी बाएगो आठाउ दिनको एद्धा का क्रमा विश्मर दोर्यदन का भीचमा उरकानी हुदा विश्मले नसक्या पांडवाद जेतुम शेंद्रेही र फिशुरा शुरै अर्दात इंद्रसाइट संपुन देवतार आशुर मिलेर पनी पांडवरुलाई जितन सकितेना वन्ने गुरा देख्ता गरशन। पन्दू बांदवरुलाई मारेर आमिले के प्राप्त करनेशन। अर्था हेतुर नरास्त्रेष्ट क्रियते करमकुच्षितं निगर्थान यत्किरते हेवं क्रियते ग्याती सम्ख्या अधनस्या मृतं सेयो नजग्याती वधाद धनं किमनु प्राप्षया महे क्रेकिष्णा हत्वा ग्यातिन समागतान। गुरू दुर्णाचारेर अर्जुन सिस्य अर्जुन का बीजमा युद्धा हुदा दुर्णाचारेले अर्जुनलाई आहुनों प्रिया सम्झेर बचावडगर्नाचा आधनन बने अर्जुनले पनी छेत्रिया धर्मलाई आत्मसाद गरेर युद्धास्थालमा गुरुला आपनो प्रिय नठानी युद्धामा प्रविर्द वैग्रमा ये स्राटा आपनो धर्मका स्वामु जस्तोशुगै प्रिय वस्तोपनी शामन्य मुदो रहेशा वन्ने शिक्षा प्रात्ता होंचा। आपनो प्रतिक्यालाई अशत्य सावतिन गर्नोस पनेर अर्जुनले उनलाई रुक्षन। इम्रे हों वनेर सरण मा आई पर्षा जो श्त्री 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 श्ते नाम राहेगोचा। जो आहना पिताको एकलावटी शोरोचा। सक्गुन हरुकु सुजना दिये बने बेमसेनले कवरप पक्षे का प्रमुग 10 माराती का सात्मा एकले युद्ध गरिर अधुवत पराग्रम देखाए युद्ध गई क्रम्म अर्जुनली विश्मलाय मुर्शित बनायर शिखन्डिलाय मानव ढाल का रुब्मा प्रयोग गरिर पांडबरुली विश्मबाथिया आत्रमन गरि युद्ध बोमीमा यदी सिर्किष्नली पांडबरु को रक्षा गर्दे नती बनी आधुली एकले एकई धनुस्त्वारा संप्रण पांडब पक्षलाय मार्ने थिये बन्ने गुरा दिस्मली विश्मली पेक्टगरी साथी उनली पांडब का संथान भैगाली पांडबरु आँखना लागी अबद्य समली पहिलास्त्री भैगो शिगंडी आँखना सामु आउदा आईगाली आँखली युद्ध नगर्नी विचारवे येसे वेला आपना पिताले दियेका दुईयोटा बर पनी उनले समदी जवा इच्या उन्चा तब मरनी र युद्धमा पसेले मारन नशकने बरदा नाफले पाये गाली आपना इच्छा मरन को समय आये गो उनले निस्चेय गरे यस्तो निष्ट्य गर्णी वित्ते का आकास्मा खड़ावाय का रिशे ओरले पनी उनको प्रसम्षा गर्दी युद्ध वाटा आहुना चित्ते वृती हटायर इच्छा मरण गर्णा निष्ट्य गरिय को कुरामा द्रिड रावना रै रावना निष्णलाई प्रेविद्ध इच्छा मरण को निष्ट्य गर्गी कार्ण शिखंडिका वाण द्वारा आद वैर अपनी बिश्मा निष्चल वैर शक्ति साली गंगाद नंदन विश्मा मृत्य शय्या मपोगी पसी दुवई पक्षिगा सैनिक का वीर हरूले आहुना संपुण सस्त्र अस्त्र अरू विशाई अत्यंत ठुलू चिन्ता मादूमे कोई चिच्चाउं देरू न थाले कोई यताउता भाग न थाले बने कोई बीर हरू मुर्चित वै कोसेले इमसात्म चेत्रियत अर्मको निंदागर्न थाली बनी कोसेले विश्मको प्रसम्षा गरी रही रिशी बर्गर पित्री बर्गली पनी महान प्रतदारी विश्मको उच्च प्रसम्षा गरी बरत वम्सका पुर्व जरुली पनी विश्म को बडाई चड़ाई गरी सांतनु नंदन विश्म महान उपनिश दरुको सारभोत युक्को आस्रे लेर उमकार जबते उत्तराण को प्रतिक्षामा मिर्त्युशयामा सरसयामा शुतिरै महो पनिशितम चैवा युगमास्ताय विरिवान जबन शांतन वो दीमान काला कामची स्थितो भबत राजा अरुशय दियुद्धा अरुश सरसयामा सुतिरैका मिस्मलाई भेटन बुख्षन बिश्मली सबैलाई स्वागत गरदै उनियर को दर्शनली आहु अत्यम्त संतुष्ट रायको बताउसन बिश्मली आहुन स्थिर तल जुण्डिये रायको हुना उनियरुशंक तग्या राखे दिना आग्रा गर्शन राजा अरुली तपकाल अप्त ठुलार कोमल तग्या रुली एर आये तर बिश्मली नैतानी बिरसयाशु युप्तम रूपाणी पार्थेव अर्थाद ए राजा अरु इतग्या बीरसया का अनुरुप्षैरं बर रतिनलाई शुईकार गर्दैरं त्यस्वजे बिश्मली अर्जुन लाई तक्या लियाई दिना अनुरुद गरे अर्जुन ले तीन बाण बोहिमा राखे रा गाडे र तक्या बनाई दिये बिश्मली सेरलाई माती उठाय बने युदस्तलमा इसरीने सरसयामा सयन गर्णु पर्षबने र बिश्मली इसा प्राप्त गरेगो जो बाण सईये मां स्वतिका बेगते लाई बाण डिगाले रवबजार गरावनों उप्वेगत नहोंनी भैकाले आफनों सरीर लाई इनाई बाण का साथ दगरावनी गरावना चाही को उड़ा बताए अर्जुनले तिव्यजल प्रकट गरेर बिश्मजी को प्यास मिटाई बने बिश्मजी ले अर्जुन को उच्च प्रसंशा गरते दुरधन लाई युद्यको अंत्य गरी पांड़क संगर संधी गर्नक लागी शंजाए तरा मरनासन्न बेक्तिका लागी दुन्सके किसिंको आउसदी प्रयोजन बहिन बाई जाई बिश्मको बजन लाई पने दुरधनले पुर्णाता बेवास्ता गरे आत्मात्य गर्नों अपरादू तरा बिश्मले आत्मात्य होई ना इच्चा मरन को आसरे लिए गा थी आहने पिताद्वारा प्रदत्त बरदान एक दिन अवस्यम भावि थाने रानी युद्धमा आहने बंधुबांद बरुक वात्यागर्नमा जायरे उनले युद्धगई क्रममा इच्चा मरन रोदेगा हों उनको यो इच्छामर पलाएन वहिन आहुने किताजी द्वारा प्रदत्त बर्दान को फशभल कारनेन हो जिवन बर दक्षणायन मा हेनी रानी तेसके चिंतन गरिदेनी हरुली उत्राणी को मक्तिमार्ग प्राप्त गरना शक्त इसकते न जसले जिवन मा उत्राणी को चिंतन गर्षन र तदनुसार आहनो जिवन लाएक गर्याँशन तिनेले बिश्म पिताव माले बने जाई उत्राणी को गतिवा मोक्षय पनी त्राप्त गरना शंबाव्टे गिंछा यो मायाबारत को चैटम बिश्म परव अंतरगत को उत्राणी को प्रतिक्ष्यामा बिश्म शिर्षक को यो निवन्द वो विशेवस्त इतिनेरेव यो सुनेरा मेरो आउशला बड़ाई दिनोने दर्शक तथा सुरता मान वाबरुमा आर्दी गनुरत गर्दै यारु समक् विदा जान्चू निवाद निवाद नमस्कार